नमस्ते चात्रों, बच्चों, हमने पाट साथ खुला आकाश पुरक पठन की जान करी गी है। आज हम पाट पर आधारित पुरुती स्वाध्याईं पूर्ण करेंगे। पुरक पठन पर चार अंक का प्रश्न पूछा जाता है। तो आईए देखते हैं पहला प्रश्न। प्रश्न इस तरह पूछा जाता है। निम्निलिखित पठित पध्याउश पढ़कर दी गई सुचनाओं के अनुसार पृतिया की दिये। 28-पुस्तक्रमा 27 हमारे अंदर यहां से कोशिश मेहीं पध्याउश दिया है। आपको पद्यावुष का वाचन करना है और वाचन करने के बाद पद्यावुष के आधार पर दी गई कृतिया पूर्ण करनी है. क्या है और वाचन करना है और वाचन करना है. झाल झाल आपते पध्यावश पड़ा होगा पहली कृती दी गई है प्रवाह ताली का पूर्ण कीजिए गली की विशेष्टाए आपको पध्यावश में धूनकर गली की विशेष्टाए लिखनी है कली की विशेष्टाए हम लिखते है आस्मा नहीं दिखाई देता पेर नहीं है न पेर लगाने की जगह है मकान पर मकान लदे लगते है आपको तुरंत पकबुक में उत्तर लिखकर लेना है आगे का प्रश्ण है लिखिए घर से बाहर जाकने पर यह दिखाई देता है घर से बाहर जाकने पर क्या दिखाई देता है आंसर लिखते है मकान ही मकान एक गंदी वर तंग गली तिसरा प्रश्ण है प्रुती पूर्ण कीजिए गली से यह नहीं दिखता गली से क्या नहीं दिखता है आपको आंसर दुन कर लिखना है आपने परिछेत पड़ा है गली से यह नहीं दिखता आस्मान गली से यह नहीं दिखता गोसले बनाती चिडिया चिडियों को देखकर लेकक सोचते है उत्तर लिखिए प्राकृतिक नहीं चिडिया रबर या प्लास्टिक के बने खिलों नहीं पाच्वा प्रश्ण है उत्तर लिखिए गध्याउश में वर्नित चिडियों की विशेश्ता है पध्याउश में दूनने की कोशिश करनी है और उत्तर लिखना है गध्याउश में वर्नित चिडियों की विशेश्ता इस प्रकार है पेड पर बैठी नहीं दिखाई देती बिदली की तारों पर बैठी दिखाई देती टेलीफोन के तारों पर बैठी दिखाई देती यहाँ वहाँ घोशले बनाती नहीं दिखती यहाँ पे सेकेंड जो उत्तर है उसमें बिदली की तारों पर है वहाँ पे पैर हो गया है आपको वहाँ पे पर लिखना है आगे हमें गध्याउष क्रमा दोन दिया है निम्नलिखित पठीत गध्याउष पढ़कर दी कई सुचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए आपका पाठ्य पुस्तक्रमा कर ट्वेंटी एट है गध्याउष दिया है बिल्कुल चुक्चाप यहाँ से और कुछ नहीं यहां तक दिया है यहाँ पे गध्याउष दिया है आपको गध्याउष पढ़ना है यहाँ पाठ्य आपको यहाँ दिया है झाल झाल आपने गद्याउश पड़ा होगा कृती एक आकलन आकृती में लिखिए कुछ मनुष्य में दिखाई देने वाले पशु कुछ मनुष्य में बुरे प्रवरुति के पशु दिखाई देते हैं तो कुछ मनुष्य में अच्छे प्रवरुति के पशु दिखाई देते हैं आपको जो उत्तर है आकृती में ही लिखना है कुछ मनुष्य में बाग, बेडिये, लकड़ बगगे, टाप, तेंदुये, बिच्चु, गोजर जैसे पशु दिखाई देते हैं तो कुछ मनुष्य में गाय, बकरी, भेड, तीतली, आधी पशु दिखाई देते हैं आगे का प्रश्ण है सही विकल्प चुन कर वाक्य फिर से लिखिये बिल्कुल चुपचा बेड़कर सिफ ड्याश बारे में सोचे विकल्प दिया है मेरे अपने सब के तो यहाँ पे हुत्तर क्या आएगा लिखते हम बिल्कुल चुपचा बेड़कर सिफ अपने बारे में सोचे दुसरा वाक्य दिया है दुसरों की सोच समझ पर ब्याश रखे विकल्प है भरोसा प्रेम संदेह तो उत्तर दुसरों की सोच समझ पर भरोसा रखे यहाँ पे जो सही विकल्प चुन कर वाक्य फिर से लिखिये या पे दिया जा रहे है आपको तुरंत आपके वर्बुट में उसका आंसर पुर्ण लिखना है तिसरा बाक्य है ड्याश अन्य नहीं अन्त में है हमारे ही प्रतिरूप हमसे अलग या भीन्य नहीं उत्तर दूसरा अन्य नहीं अन्त में है हमारे ही प्रतिरूप हमसे अलग या भीन्य नहीं चवथा वाक्य दिया है ड्याश तरह सारे मनुष्य केवल मनुष्य होते और खुश नहीं विकल्प है इसी उसी किसी आपने भी आंसर लुणडा होगा तो उत्तर है उसी तरह सारे मनुष्य केवल मनुष्य होते और खुश नहीं प्रतिदोन स्वमत अभिवेक्ति नीचे दियेगे मुद्यों को पढ़कर खुद को स्वमत लिखना है मैंने यहाँ पर आपके जानकारी के लिए सिफ मुद्य दिये है उस मुद्यों के आधार पर खुद को आपको क्या लिखना है स्वमत लिखना है एक्जाम में परिक्षा में ऐसे मुद्य नहीं दिये जाते सिफ आपके जानकारी के लिए मैंने यहाँ पर मुद्य दिये गए है इसके आधार पर आपको आत्मचिंतन के लाब विशे पर अपने विचार 25 या 30 शब्दों में लिखने है यहाँ पर मैंने मुद्य दिये है आत्मचिंतन का शाब्दी करते होता है स्वयम का अध्यर करना अच्छे से सोच कर नीर्णे ले सकते हैं हम कुछ रह सकते हैं प्रोद को कम कर लालज पर काबू पा सकते हैं आत्मचिंतन करने से हमें अपने बारे में पता चलता है कि हमारे भीतर क्या-क्या कम्या है हमें अपने आपको सुधाने के लिए क्या-क्या करना चाहिए आत्मचिंतन करने से हम अपनी कम्यों को पैचान सकते हैं इसलिए आत्मचिंतन करना बहर जरूर है तो बच्चो जो स्वमत दिया जाता है स्वमत खुद को ही लिखना है आगे का गद्याउष्क्रमांग तीन है निंदलिखीत पटीत गद्याउष्कड कर दी गई सुचनाओं के अनुसार पृतिया कीजिए पाठ्य पुस्तक्रमांग है 28 और 29 मुझे जीवन को यहाँ से दुसरे के लिए यहाँ तक गद्याउष्द दिया है गद्याउष्द यहाँ पे दिया है आपको गद्याउष्द पढ़ना है और इसके आधार पर दी गई कृतियों को पूर्ण करना है प्रूब यहाँ पूर्ण करना है प्रूथी एक आपकलन प्रूथी पूर्ण कीजिए लेखक ऐसी जिन्दगी बिताना नहीं चाता आपने अभी परिछेत पढ़ा है आपको आंसर उसमें से दुन कर लिखना है लेखक ऐसी जिन्दगी बिताना नहीं चाता चीजों को लुकार छिपा कर बातों और वेवारों को रचा बसा कर दुसरा प्रश्ण है उत्तर लिखिये बुड़ा पे के अलावा जिवन के दो खंड पहला खंड है बच्पन और दुसरा यववण बेच्चोर तुरंत आपको उत्तर वगवुप में लिख कर लेने है आगे का प्रश्ण है लेखक अपने आपको इनके लिए अविभाज पाता है आंसर आपको आकृति में ही लिखना है पहला है साईतिक चेस्टा और दुसरा है जीवन चेस्टा आगे का गध्यावश है निंदर रिखीत पटीत गध्यावश पढ़कर दीगरी सुचनाओं के अनुसार पृतिया कीजिए पध्यावश क्रमांग चार पाठ्य पुस्ता क्रमांग का उन्तीस दिल्ली शहर में यहाँ से गुलाम होते हैं यहात पध्यावश यहापे दिया गया है पध्यावश का आपको वाचन करना है और दी गई कृतियों को आपको पुर्ण करना है क्रमांग पुर्ण करना है आपने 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 परिचेत पड़ा होगा, कृती एक आकलन, आकृती में लिखिये, मनुष्य जीवन की स्थितिया, उत्तर आपको आकृती में ही लिखना है, मनुष्य जीवन की दो स्थितिया, गुलामी करना, गुलामी करवाना, दुसरा प्रश्ण है, लेखक इनकी सेवा में लगे है, लेखक, मोटर, कम्पूर्टर की सेवा में लगे है, दुसरा प्रश्ण है, आकृती पूर्ण कीजिए, लेखक की दुष्टी में दिल्ली शहर, लेखक की दुष्टी में दिल्ली शहर के बारे में क्या बताया है, आपको परिछेत में से धून कर यहाँ पे लिखने की कोशिश करनी है, लेखक की दुष्टी से दिल्ली शहर, बहुत बड़ी बस, सवार्यों से लन्फन, हरवक चलायमान, जोडिया मिलाईए, तिसरा प्रश्ण है, दो गट दिये गए है, अ और ब, अ गट में चोप, एकनिष्ट, उज्वल, दर्जनों, आ विभाग में भविश्य, गुलाम, रास्ते, तेवा, त्वभाव, आपको उची जोडिया मिलानी है, चौप का क्या आता है, वभाव, एकनिष्ट, तेवा, उज्वल, भविश्य, दर्जनों, गुलाम, उसके आगे, संदी का मैंने, विस्तार से यहापे स्पश्टिकरन नहीं किया, क्योंकि मैंने जबी आपका द्रामर का जो विबाग था, उसमें मैंने संदी विस्तार से आपको बताए थी, इसलिए आपके पुनरावर्तन के हेतु, यहापे मैंने फिर से संदी के बारे में जांकारी दी है, तो संदी किसे कहते है, जब दो निकटवर्ती धन्विया आपस में मिलती है, उसे संदी कहते है, जैसे विद्या प्लस आले तो संदी शब्द क्या हो गया विद्या ले और संदी के तीन प्रकार है स्वरसंदी, वेंजन संदी और विशर्ग संदी स्वरसंदी दो स्वरों के मेल से जो संदी होती है उसे स्वरसंदी कहते हैं यहाँ पे उदारण दिया है परम प्लस आत्मा संदी शब्द परमात्मा तो अ प्लस आ तो संदी होती यहाँ पे दो स्वर मिला के जो नया स्वर तयार होता है आ होता है दुसरा जो प्रकार है वेंजन संदी वेंजन और स्वर्व अत्मा वेंजन और वेंजन के योग से होने वाले परिवर्तन को वेंजन संदी कहते हैं यहाँ पे जो उदारण दिये है वेंजन प्लस स्वर्ड तो सत प्लस आचार तो संदी शब्द क्या बना सत आचार और दुसरा जो प्रकार है वेंजन प्लस वेंजन सत प्लस जन तो संदी शब्द बना सत जन तो इस प्रकार यहाँ पे दो प्रकार मैंने बताए कि वेंजन संदी और स्वर्ड संदी आगे का जो तिसरा प्रकार है विसर्ग संदी विसर्ग के बाद स्वर्या वेंजन आने पर जो परिवर्तल होता है उसे विसर्ग संदी कहते है नी प्लस आशा निराशा मन प्लस हर मनो हर आगे हमें देखना है भाशा बिंदू पाट्य पृस्त क्रमांकर 31 निम्ण लिखित संदी विष्थेत की संदी कीजिए और बेद लिखिए संदी विच्चे दें संदी शब्द और संदी बेद यापे संदी विच्चेत के लिए शब्द दिये गए है हमें संदी शब्द तयार करने है और उसका बेद पैच्चाना है तो संदी विच्चेत के लिए दू प्लस लभ, महा प्लस आत्मा, अन प्लस आसक्त, अत्र प्लस चेत्ना, सम प्लस तोष, सदा पस एवं इसका हमें संदी शब्द तयार करना है और उसके साथ आपको संदी वेद लिखना है आपको यहाँ पे संदी शब्द तयार करने है अभी में मैंने पहले से आपको यहाँ पे संदी शब्द लिख कर दिये हैं दुल्ल विशर्ग संदी महा प्लस आत्मा महात्मा स्वर संदी अन प्लस आसक्त अनासक्त स्वर संदी अत्र प्लस चेत्ना अत्र चेत्ना विशर्ग संदी सम प्लस तोष, सं तोष, वेंजन संदी सदा प्लस एवं सदैव स्वर संदी यहाँ पे आपको संदी विच्छेद दिया गया है, आपको संदी शब्द तैयार करना है और संदी बेद पैचानना है और दुसरे प्रकार में आपको संदी शब्द दिया जाएगा, उसका आपको संदी विच्छेद करना है और संदी बेद पैचानना है आगे देखते हैं निम्नलिकी संदी विच्छेद की संदी कीजिए और भेद लिखिए यहाँ पे संदी शब्द दिये है संदी विच्छेद हमें करना है और संदी भेद पैचानना है पहले हमें संदी विच्छेद के लिए दिया था और संदी शब्द हमें तयार करना था और संदी बेद लिखना था और यहाँ पे हमें संदी शब्द दिया है उसका हमें संदी विच्छेत करना है और संदी बेद लिखना है आपको संदी विच्छेत करके संदी बेद यहाँ पे लिखना है संधी शब्द यापे सज्जन, नमस्ते, स्वागत, दिक दर्शक, यद्यापी, दुस्ताहर मैंने यापे संधी विच्छेत के शब्द और संधी भेद लिखकर दिये है आपको आपके वर्ग बुक में लिखकर लेने है सज्जन का संधी विच्छे दें सत्प्रजन वेंजन संधी नमस्ते का नमप्रस्ते विसर्ग संधी स्वागत तू प्लस आगत स्वरसंदी दिख दर्शक दिख प्लस दर्शक वेंजन संदी यद्धापी यदी प्लस यपी स्वरसंदी दू साहस दू प्लस साहस विशर्ग संदी आगे का प्रश्ण है निम्नलिकित आक्रुती में दिये के शब्दों का विच्चेत कीजिए और संदी का बेट लिगिए परिक्षा में इस तरह का प्रश्ण पूछा जाता है संदी शब्द, संदी विच्चेत और संदी बेट संदी शब्द है दिग्ग, सप्ताह, निचल, भानुदय, निचसंदेह, सोरियास्त अमें इसका संदी विच्चेत करना है और संदी बेट लिखना है आपको अभी संदी विच्चेत करना है और भेट भी लिखना है यहाँ पे मैंने संदी विच्छे दो संदी बेद लिख कर दिया है दिका प्लास गज वेंजन संदी सप्ता प्लास अह स्वर संदी नी प्लास चल विसर्ग संदी भानु अधिका उदय विसर्ग संदी नी अधिका संदे विसर्ग संदी और सुर्य प्लस अस्त वरसंदि चौथा प्रश्ण आपे दिया गया है पार्ट में आये संदी शब्द चाटकर उनका विच्छेत कीजिए और संदी का बेत लिखिए संदी शब्द, संदी विच्छेत और संदी बेत संदी शब्द है निर्जिव, संभव, उज्वल आपको संदी विच्छेत करना है और बेत लिखना है निर्जिव का संदी विच्छेत है नी प्लस जिव, विसर्ग संदी संभव का संदी विच्छेत समः प्लस भव, वेंजन संदी उजवल का संधी विच्छेत उत्त प्लजवल पेंजन संधी आपको वगबुख में तुरंत लिक कर लेना है तो बच्चों आज की सबी स्वाध्यकृतिया आपने पूर्ण की होगी संधी का विस्तार से स्वष्टिकरण नहीं दिया है प्रश्ण पत्र में मैंने विस्तार से आपको पड़ाया था आज पुर्णरावर्तन के हेतु संधी के तीन प्रकारों की जानकारी तता संधी विचे, संधी शब्द, संधी बेट की ताली का उत्तर के साथ आपको दी गईए हम गध्यावश्की कृतिया पुर्ण करते समय व्याकरण विभा का पुनावर्तन करते रहेंगे और वेच्च आपको छटी कक्षा से लेकर नवी कक्षा तक का व्याकरण का पुनावर्तन करना है खूश रहो, सुरक्षित रहो, धन्यवाद